स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Kuchaman online classes में। दोस्तों, आज हम देखेंगे शिक्षा मनोविज्ञान का नेक्स्ट टॉपिक, जिसके अंदर हम देखेंगे आज प्रमुख दार्शनिक और जो मनोवैज्ञानिक है हमारे शिक्षा मनोविज्ञान के, उनके बारे में। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर आपको जो भी हमारे दार्शनिक हुए हैं, जो भी मनोवैज्ञानिक हुए हैं, उनके बारे में विस्तार से बताया जाएगा। और दोस्तों, कोई सा भी एग्जाम उठा लो आप, जो शिक्षक भर्ती के होते हैं, उनमें तीन से चार परसेंट सीधे और सीधे आपके दार्शनिक और मनोवैज्ञानिकों में से पूछे जाते हैं। तो दोस्तों, आप वीडियो को अंत तक देखते रहें और अभी तक अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करें और Subscribe करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे आने वाले हर न्यू वीडियो की आपको जानकारी मिलती रहे। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं हमारे कि कौन-कौन से दार्शनिक और कौन-कौन से मनोवैज्ञानिक है जिनसे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप अंत तक मेरे साथ बने रहें। सबसे पहले हम देखते हैं प्लेटो। तो दोस्तों, प्लेटो कौन थे? प्लेटो एक दार्शनिक थे। क्या थे? प्लेटो एक दार्शनिक थे। और इनका काल कब से कब तक है? तो दोस्तों, इनका काल है 424 से 348 ईसा पूर्व है। 424 से 348 ईसा पूर्व इनका काल था। दोस्तों, जो प्लेटो है ये क्या थे? ये सुकरात के शिष्य थे। किसके? सुकरात के ये शिष्य थे। प्लेटो की शिक्षा का मुख्य उद्देश्य सत्य का साक्षात्कार है। यानी जो प्लेटो थी उनकी शिक्षा थी, उसका मुख्य उद्देश्य क्या था कि जो सत्य होता है उसका साक्षात्कार करना था। शिक्षा प्रणाली में अनुकरण को विशेष महत्व दिया। किसमें? जो शिक्षा प्रणाली है उसके अन, उसके अंदर अनुकरण को, यानी कि किसी भी चीज़ को बार-बार दोहराने को विशेष महत्व दिया था। जो हमारे प्लेटो है दार्शनिक, उनकी प्रमुख पुस्तक थी वो कौन सी थी? वो थी रिपब्लिक। कौन सी थी? रिपब्लिक। दोस्तों, आपको कंफ्यूज नहीं होना है, एक पुस्तक है रिपब्लिका, इस ये जो प्लेटो है इनकी है रिपब्लिक, और एक पुस्तक है रिपब्लिका, ये किनकी है? ये है जया बोंदे की। किनकी? जया बोंदे की है रिपब्लिका। और जो रिपब्लिक पुस्तक है ये किसकी है? ये है हमारे प्लेटो जो दार्शनिक है हमारे, इनकी। अब आगे हम देखते हैं अरस्तु के बारे में। तो दोस्तों, नेक्स्ट जो हमारा है अरस्तु, दार्शनिक है ये। अरस्तु क्या है? ये एक मनोवैज्ञानिक नहीं, दार्शनिक है। इनका काल कब से है? इनका काल है तीन सौ चौरासी से तीन सौ बाईस ईसा पूर्व है। कब से? तीन सौ चौरासी से तीन सौ बाईस ईसा पूर्व है। प्लेटो का कब से था? चार सौ चौबीस से तीन सौ अड़तालीस ईसा पूर्व है। लेकिन दोस्तों, ये काल से संबंधित क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है, तो आपको इसको याद भी नहीं रखना है, बस आपको एक नॉलेज के लिए यहाँ पे बताया जा रहा है। तो दोस्तों, ये जो अरस्तु है ये शिष्य किसके हैं? तो दोस्तों प्लेटो के शिष्य हैं ये।
अरस्तु प्लेटो के शिष्य है। इन्होंने दर्शन शास्त्र की शाखा के रूप में आत्मा का अध्ययन यानी प्राचीन मनोविज्ञान का सूत्रपात किया। हमने पढ़ा था आत्मा का विज्ञानी, लेकिन दोस्तों यहाँ पे क्या है, आत्मा का अध्ययन किसने किया था? अरस्तु ने किया था और आत्मा का विज्ञान लेकर आए थे। तो दोस्तों जो आत्मा का विज्ञान है हमारा, इसके बारे में हम हमारा जो टॉपिक रहेगा उसके अंदर विस्तार से पढ़ेंगे, लेकिन आपको इतना पता होना चाहिए कि आत्मा का अध्ययन सबसे पहले किसने किया था? तो दोस्तों अरस्तु ने किया था। दर्शन शास्त्र की शाखा के रूप में आत्मा का अध्ययन किया था। सिकंदर अरस्तु का शिष्य था। कौन? जो सिकंदर था वो किसका शिष्य था? अरस्तु का शिष्य था। तो दोस्तों हमने पहले देखा प्लेटो, अब देखा है अरस्तु। ये आपको दोनों कैसे लगे आप कमेंट करके भी बताते रहिए। और अभी तक अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को जरूर Subscribe करें और बेल आइकन दबाएं, जिससे आने वाले हर न्यू वीडियो की आपको जानकारी मिलती रहे। अब हम आगे देखेंगे रूसो के बारे में। किसके बारे में? रूसो के बारे में। तो दोस्तों रूसो, रूसो क्या है? प्रकृतिवादी दार्शनिक है। ये क्या है? प्रकृतिवादी दार्शनिक, पर्यावरण से संबंधित ये दार्शनिक है। इनका काल कब से कब तक है? 1712 से 1778 ईसा पूर्व है इनका काल, 1712 से 1778 तक। शिक्षा में मनोवैज्ञानिक आंदोलन का सूत्रपात करने का श्रेय रूसो को जाता है। तो दोस्तों ये बात आपको ध्यान रखनी है कि जो हमारी शिक्षा है इसके अंदर मनोवैज्ञानिक आंदोलन करने का सूत्रपात किसको जाता है या उसका श्रेय किसको जाता है? तो उसका श्रेय जाता है रूसो को। किसको जाता है? रूसो को उसका श्रेय जाता है। दोस्तों जो रूसो है इनको क्या कहा जाता है? तानाशाह। क्या कहा जाता है? तानाशाह। इन्होंने ही तानाशाह की जो सिस्टम होता है उसको लॉन्च किया था, तो इन्हें तानाशाह के जनक के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने अपनी पुस्तक एमिल ने एमिल में एमिल नामक बालक व सोपी नामक बालिका की शिक्षा व्यवस्था का वर्णन किया है। तो दोस्तों सबसे बड़ी बात यहाँ पे यह है कि रूसो की पुस्तक कौन सी है? एमिल। एमिल में किसका वर्णन है? तो दोस्तों एमिल में एमिल नामक बालक व सोपी नामक बालिका की शिक्षा व्यवस्था का वर्णन है। तो दोस्तों ये बातें आपको ध्यान रखनी है। पहली बात आपको कि रूसो है वो मनोवैज्ञानिक आंदोलन है, शिक्षा के अंदर मनोवैज्ञानिक आंदोलन का सूत्रपात करने का श्रेय जाता है रूसो को, पहली बात। दूसरी बात है कि इनको तानाशाह के जनक माना जाता है। तीसरी बात कि इनकी पुस्तक कौन सी है? एमिल। और एमिल में किसका वर्णन है? तो एमिल में एमिल बालक व सोपी नामक बालिका की शिक्षा व्यवस्था का वर्णन है। आगे हम देखते हैं कि रूसो है, इनकी प्रमुख पुस्तकें कौन सी है? तो दोस्तों इनकी प्रमुख पुस्तकें हैं सोशल कॉन्ट्रैक्ट, सेकंड डिस्कोर्स और एमिल। ये तीन पुस्तकें हैं। नाम याद रखना है आपको, क्योंकि पुस्तकों से हर एग्जाम के अंदर एक न दो जरूर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो आप पुस्तकों के नाम है वो जरूर याद रखें। आगे है कि रूसो वह व्यक्ति था जो कि प्रत्येक व्यक्ति को स्वतंत्र देखना चाहता था, अर्थात यह प्राकृतिक स्वतंत्रता का समर्थक था। तो दोस्तों रूसो कौन सा व्यक्ति था? रूसो वह व्यक्ति था जो जो प्रत्येक व्यक्ति है, जो प्रत्येक प्राणी है, उसको स्वतंत्र देखना चाहता था। यह क्या है कि जो प्राकृतिक स्वतंत्रता होती है उसके समर्थक थे। रूसो के अनुसार मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है, लेकिन विभिन्न बंधनों में झगड़ा हुआ होता है। मनुष्य है वो स्वतंत्र पैदा होता है, जब वो पैदा होता है उसके पास किसी भी प्रकार की कोई बंदिश नहीं होती है, लेकिन उसके पास उसके पास अनेक जो बंधन प्राप्त हो जाते हैं, मोहमाया का बंधन, परिवार का बंधन, यानी बहुत सारे उसको बंधन मिल जाते हैं। तो दोस्तों यह है हमारे रूसो प्रकृतिवादी दार्शनिक। अब आगे हम देखेंगे इसके अंदर महात्मा गांधी के बारे में। तो दोस्तों महात्मा गांधी, महात्मा गांधी कौन थे? महात्मा गांधी भी एक दार्शनिक थे। क्या थे? दार्शनिक थे महात्मा गांधी भी। महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या था? मोहनदास करमचंद गांधी। क्या नाम था? मोहनदास करमचंद गांधी। नागरिकता कहाँ की थी? तो दोस्तों भारतीय इनकी नागरिकता थी। जन्म कब हुआ था? 2 अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर में। मृत्यु कब हुई थी? 30 जनवरी 1948 को। तो दोस्तों यह है महात्मा गांधी की बेसिक जानकारी। अब आगे हम देखते हैं कि महात्मा गांधी के बारे में शिक्षा पर क्या जोर दिया। तो दोस्तों बेसिक शिक्षा पर जोर उन्नीस सौ सैंतीस में मातृभाषा के माध्यम से, यानी जो बेसिक शिक्षा होती है हमारी, जो हमारी शुरुआती शिक्षा होती है, उस पर महात्मा गांधी ने जोर दिया था। और जोर किसके माध्यम से दिया था? उन्नीस सौ सैंतालीस, सॉरी, उन्नीस सौ सैंतीस से, जो हमारी मातृभाषा है। अगर आप राजस्थान से हो तो राजस्थानी, गुजरात से हो तो गुजराती, महाराष्ट्र से हो मराठी, कन्नड़ कन्नड़ भाषा हो आपकी, केरल की कोई भाषा हो, तो दोस्तों जहाँ की जो मातृभाषा है उसके माध्यम से जो बालक है उसका जो बेसिक शिक्षा है वो उसकी मातृभाषा के माध्यम से पूरी होनी चाहिए। इस पर सबसे ज़्यादा महात्मा गांधी ने जोर दिया था। इन्होंने शिक्षा का अर्थ बालक व मनुष्य के आत्मा, शरीर व बुद्धि का सर्वांगीण और सर्वोत्तम विकास बताया है। तो दोस्तों महात्मा गांधी ने शिक्षा का अर्थ क्या बताया है? जो बालक हो या अथवा मनुष्य, कि उसकी आत्मा, शरीर, बुद्धि का सर्वांगीण और सर्वोत्तम विकास बताया है शिक्षा का अर्थ। तो दोस्तों ये बात भी आपको ध्यान रखनी है कि महात्मा गांधी के अनुसार शिक्षा का अर्थ क्या होता है। आने वाले एग्जामों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये बात। तो दोस्तों ये तीनों बातें आपको याद रखनी है। मनुष्य या बालक आपको दिया हुआ हो सकता है कि मनुष्य, आत्मा, शरीर और बुद्धि, ये तीनों बातें याद रखनी है। इनका सर्वांगीण और सर्वोत्तम विकास ही शिक्षा का मूल अर्थ होता है महात्मा गांधी के अनुसार। अब आगे हम देखते हैं थॉर्नडाइक के बारे में।
तो दोस्तों थोरनडाइक, ई एल थोरनडाइक, यह व्यवहारवादी मनोविज्ञान है। क्या है? व्यवहारवादी मनोविज्ञान। ई एल थोरनडाइक, इनका नाम क्या है? एडवर्ड थोरनडाइक। क्या है? एडवर्ड थोरनडाइक। नागरिकता क्या है यहाँ, कहाँ की है इनके पास? संयुक्त राज्य अमेरिका की। जन्म कब हुआ था? इकतीस अगस्त अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में। मृत्यु कब हुई थी? 9 अगस्त उन्नीस सौ उनपचास ईस्वी में। इनका कार्य क्षेत्र कहाँ था? ये एक टीचर थे। कहाँ पर? कोलंबिया विश्वविद्यालय के अंदर। कहाँ पर? कोलंबिया विश्वविद्यालय के अंदर ये एक टीचर थे। ये हुई हमारी थोरनडाइक के बारे में बेसिक जानकारी जो आपको याद भी रखनी है। एग्जाम के अंदर पूछा जाता, पूछा जा सकता है कि थोरनडाइक है वो कहाँ के हैं, कहाँ के मनोवैज्ञानिक है, तो कहाँ के हैं? संयुक्त राज्य अमेरिका के। इनका कार्य क्षेत्र क्या है? तो ये कोलंबिया विश्वविद्यालय के अंदर एक टीचर थे। अब आगे हम देखते हैं थोरनडाइक से संबंधित प्रमुख योगदान। पशु व्यवहार एवं अधिगम प्रक्रिया के क्षेत्र में कार्य किया। किसमें? पशु व्यवहार और जो अधिगम की प्रक्रिया है उसके क्षेत्र में इन्होंने कार्य किया था। दोनों बातें आपको याद रखनी है। आपने बिल्लियों, कुत्तों, मुर्गों पर विभिन्न तरह के पहेली बॉक्स के द्वारा प्रयोग किए थे। किसके द्वारा? पहेली बॉक्स होता है उसके द्वारा बिल्लियों के ऊपर, कुत्तों के ऊपर और मुर्गों के ऊपर प्रयोग किए थे। तो यह बात भी ध्यान रखनी है कि थोरनडाइक ने किन किन पर प्रयोग किए थे। अगर आपको ऑप्शन में दे दे कि निम्न में से किस पर थोरनडाइक ने प्रयोग नहीं किया, एक नंबर पे दे दिया आपको एम में बिल्लियाँ, बी में दे दिया आपको मुर्गे, सी पर दे दिया आपने कुत्ते और डी पर दे दिया आपको गाय या भेड़, कुछ भी दे दिया, तो इनमें से कौन सा राइट ऑप्शन होगा? D option. ये तीनों नाम आपको याद रखने हैं। और नेक्स्ट जो आपकी लाइन है वो आपको विशेषकर याद रखनी है। आपने बिल्लियों के लिए पंद्रह बॉक्स, कुत्तों के लिए नौ बॉक्स तथा मुर्गियों के लिए तीन बॉक्स तैयार किए थे। तो दोस्तों ये पूछा जा सकता है कि थोरनडाइक ने बिल्लियों के लिए कितने बॉक्स तैयार किए थे? तो कितने बॉक्स? पंद्रह बॉक्स। कुत्तों के लिए कितने? नौ बॉक्स। और मुर्गियों के लिए तीन बॉक्स तैयार किए थे। ये बात भी आपको ध्यान रखनी है। आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान के जनक एवं प्रत्यक्ष शैक्षिक मनोवैज्ञानिक है थोरनडाइक है, जो हमारे आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान है इसके जनक है। और ये बात आपको नोट करनी है, बहुत बार एग्जाम के अंदर ये पूछा भी गया और आगे भी पूछा जाएगा कि आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कौन है, वो है थोरनडाइक। एवं प्रथम शैक्षिक मनोवैज्ञानिक कौन है, वो भी थोरनडाइक। मनोविज्ञान से संबंधित शोधों में पशुओं पर प्रयोग करने वाले प्रथम मनोवैज्ञानिक, ये बात भी आपको ध्यान रखनी है कि जो मनोविज्ञान से संबंधित शोध हुए हैं उनमें पशु है, जो पशु है उन पर प्रयोग करने वाले प्रथम मनोवैज्ञानिक कौन है, तो वो है थोरनडाइक। तो दोस्तों इसमें क्या क्या ध्यान रखना है आपको। पहली बात कि थोरनडाइक कहाँ के हैं, तो संयुक्त राज्य अमेरिका का। इनका कार्य क्षेत्र क्या है, कोलंबिया विश्वविद्यालय के अंदर टीचर।
नेक्स्ट इनका योगदान क्या रहा कि पशु व्यवहार और अधिगम प्रक्रिया के क्षेत्र में कार्य किया। किन किन पर किया? बिल्लियों, कुत्तों और मुर्गों पर विभिन्न तरह के पहली बॉक्स के द्वारा प्रयोग किए। बिल्लियों के लिए पंद्रह बॉक्स, कुत्तों के लिए नौ बॉक्स, मुर्गियों के लिए तीन बॉक्स। आधुनिक शिक्षा मनोविज्ञान के जनक कहा जाता है। प्रथम शैक्षिक मनोविज्ञान है थॉर्नडाइक और मनोविज्ञान के संबंधित शोधों में पशुओं पर प्रयोग करने वाले प्रथम मनोवैज्ञानिक है थॉर्नडाइक। तो दोस्तों ये हुई इनकी मुख्य बातें। अब आगे देखते हैं हम थॉर्नडाइक से संबंधित प्रमुख रचनाएं कि थॉर्नडाइक की कौन कौन सी रचनाएं हैं। इससे पहले कुछ इसका और भी योगदान रहे हैं वो भी देख लेते हैं हम। इन्होंने उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत दिया। किन्होंने? थॉर्नडाइक ने उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत दिया था। तो दोस्तों ये बात आपको याद रखनी है कि उद्दीपक अनुक्रिया का सिद्धांत किसने दिया था? थॉर्नडाइक ने दिया था। इस सिद्धांत के बारे में हम आगे विस्तार से अध्ययन करेंगे जैसे ही हमारा कोर्स चलेगा। इन्होंने अधिगम के क्षेत्र में तीन मुख्य नियम, पांच गौण नियम दिए थे। दोस्तों ये बात है इंपॉर्टेंट, बहुत बार एग्जामों के अंदर यह भी पूछा गया है कि थॉर्नडाइक के मुख्य नियम कितने हैं, तो मुख्य नियम रहेंगे यहाँ पे तीन और गौण नियम कितने हैं, तो गौण नियम रहेंगे यहाँ पे पाँच। दोस्तों ये नियम कौन कौन से हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आप अगर नोट्स बना रहे हैं तो मैं धीरे धीरे बोल के बता रहा हूँ, तो आप लिख भी सकते हैं। पहला जो हमारा मुख्य नियम है वो रहेगा अभ्यास का नियम। अभ्यास का नियम है पहला। दूसरा जो नियम है वो है हमारा प्रभाव का नियम और तीसरा है वो कौन सा है? तत्परता का नियम। अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम और तत्परता का नियम, यह है प्रमुख जो मुख्य तीन नियम है वो। और पांच जो गौण नियम है वो कौन कौन से है? उनमें पहला है बहुक्रिया का नियम, बहुक्रिया का नियम। दूसरा है आंशिक क्रिया का नियम। तीसरा है मनोवर्ती का नियम। कौन सा? मनोवर्ती का नियम। चौथा है सादृश्यता का नियम, सादृश्यता का नियम। और पांचवा है वो कौन सा है? साहचर्यता का नियम। तो दोस्तों तीन गौण तीन मुख्य नियम है, अभ्यास का, प्रभाव का और तत्परता का नियम। और गौण पांच है, गौण नियम है वो पांच है। कौन कौन से है? बहुक्रिया का नियम, आंशिक क्रिया का नियम, मनोवर्ती का नियम, सादृश्यता का नियम और साहचर्यता का नियम। ये हो गए जो अधिगम के क्षेत्र में थॉर्नडाइक ने नियम दिए थे वो। अब आगे देखते हैं थॉर्नडाइक की प्रमुख रचनाएं कौन कौन सी है। तो दोस्तों प्रमुख रचनाएं हैं, इनमें जो इनकी प्रमुख छह रचनाएं हैं वो यहाँ पे हमें दी गई है, वो आप देख सकते हैं। इनमें पहली है education Psychology, जो 1903 के अंदर प्रेषित की गई थी। Education psychology, the element of psychology, animal intelligence, the teacher's word book, the measurement of intelligence, the psychology of arithmetic. यह है इनकी प्रमुख छह पुस्तकें या छह रचनाएं जिनकी सन भी जिस समय ये लॉन्च की गई थी उनकी सन भी साथ में दी गई है। तो दोस्तों ये जो छह पुस्तकें हैं इनको आप स्टार लगाकर अलग से लिख लें, क्योंकि इनसे एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा ही पूछा जाता है। पुस्तकों से संबंधित हर एग्जाम के अंदर एक न दो क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। तो दोस्तों ये छह जो पुस्तकें हैं उनकी एक बार मैं वापस नाम ले लेता हूं। Education psychology, the element of psychology, animal intelligence, the teacher's word book, the measurement of intelligence, the psychology of arithmetic. क्या अर्थमेटिक। तो दोस्तों ये हो गई हमारे थॉर्नडाइक की प्रमुख रचनाएं और थॉर्नडाइक का प्रमुख योगदान। अब हम आगे देखते हैं पावलो के बारे में। आगे है हमारे I P Pavlov. यह है व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक। कैसे? व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक है I P Pavlov. इनका पूरा नाम क्या है? Ivan Petro Pavlov. क्या है? Ivan Petro Pavlov. नागरिकता कहाँ की है? रूस की है। जन्म कब हुआ था? 26 सितंबर 1848 को। मृत्यु कब हुई थी? 20 फरवरी 1936 को। दोस्तों आपको जो जन्म है और मृत्यु है ये बातें याद नहीं रखनी है, एग्जाम के अंदर नहीं पूछी जाती है, आपको बेसिक जानकारी के लिए बताई जा रही है, फिर भी अगर आप याद रखना चाहते हो तो याद कर सकते हो। तो दोस्तों जो पावला है इनका कार्य क्षेत्र क्या था? मिलिट्री अकादमी सेंट पीटर्सबर्ग विश्वविद्यालय के अंदर इनका कार्य क्षेत्र था। अब आगे देखते हैं पावला के बारे में प्रमुख योगदान कि इनका हमारे जो मनोविज्ञान है, शिक्षा मनोविज्ञान है, इनके अंदर क्या योगदान रहा। तो दोस्तों पहला है शास्त्रीय अनुबंधन सिद्धांत। एक सिद्धांत दिया था पावलो ने, कौन सा? शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, जिसके बारे में हम जब हमारा कोर्स चलेगा आगे उसके बारे में, इसके बारे में हम विस्तार से पढ़ेंगे। व्यवहार रूपांतरण सिद्धांत, व्यवहार रूपांतरण सिद्धांत, यह है दो इनके सिद्धांत। दोस्तों यहाँ पे आपको जो सिद्धांत दिए हैं उनके बारे में उनके नाम भी बताए जा रहे हैं, क्योंकि इनके बारे में विस्तार से हम आगे पढ़ेंगे। यहाँ पे हम जो दार्शनिक और मनोवैज्ञानिक है उनके बारे में पढ़ रहे हैं, न कि उनके सिद्धांतों के बारे में। तो दोस्तों आप वीडियो को देखते रहें, कैसा लग रहा है, अगर आपको बहुत अच्छा लग रहा है तो लाइक करते रहे, और भी अच्छा लग रहा है तो कमेंट करके भी बताएं कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है। नेक्स्ट है पावलो के अधिगम के सिद्धांत को प्रयोगात्मक स्नायु विकृति का सिद्धांत भी कहते हैं। जो पावलो के अधिगम का सिद्धांत है उसको किस नाम से जाना जाता है? प्रयोगात्मक स्नायु विकृति के सिद्धांत के नाम से जाना जाता है। और ये बात आपको स्टार का चिन्ह करके याद रखनी है, क्योंकि प्रयोगात्मक स्नायु विकृति का सिद्धांत किसने दिया यह एग्जाम के अंदर पूछा जा सकता है आने वाले एग्जामों के अंदर। नेक्स्ट है कि इनको कौन सा पुरस्कार मिला, तो दोस्तों प्रमुख इनको पुरस्कार मिला था नोबेल पुरस्कार, और कब मिला था? 1904 के अंदर जो पावलो है इनको नोबेल पुरस्कार मिला था। प्रमुख प्रयोग किस पर किया था? कुत्ते के ऊपर। तो दोस्तों ये पूछा जा सकता है कि पावलो ने, क्या पूछा जाता है कि पावलो ने प्रयोग किस जानवर पर किया, तो किस पर किया था? कुत्ते पर इन्होंने प्रमुख प्रयोग किया था। आगे है पावलो की प्रमुख रचनाएं यानी प्रमुख किताबें, द एक्सपेरिमेंटल psychology, साइकोपैथोलॉजी, यह है इनकी प्रमुख रचनाएं, प्रमुख किताबें या प्रमुख बुक्स। इनके नाम आपको याद रखने हैं, एक्सपेरिमेंटल Psychology, साइकोपैथोलॉजी, ये दोनों आपको नाम याद रखने हैं। शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, व्यवहार रूपांतरण का सिद्धांत, प्रयोगात्मक स्नायु विकृति का सिद्धांत, ये तीनों के तीनों नाम याद रखने हैं। इनसे संबंधित आपको क्वेश्चन पूछा जा सकता है। आगे हम देखते हैं वुडवर्थ के बारे में। तो दोस्तों वुडवर्थ है, ये क्या है? व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक है। कैसे हैं? व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक। कौन है? वुडवर्थ है। तो दोस्तों वुडवर्थ का जन्म कब हुआ था? 17 अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर के अंदर। मृत्यु कब हुई थी? 4 जुलाई उन्नीस सौ बासठ को। तो जन्म हुआ 17 अक्टूबर अठारह सौ उनसत्तर, मृत्यु हुई 4 जुलाई उन्नीस सौ बासठ। नागरिकता कहाँ की है? संयुक्त राज्य अमेरिका की। यह बात भी ध्यान रखनी है कि वुडवर्थ की नागरिकता कहाँ की है, वुडवर्थ कहाँ के रहने वाले थे, तो वो थे संयुक्त राज्य अमेरिका का। आगे हम देखते हैं जो हमारे वुडवर्थ हैं, इनका हमारे शिक्षा मनोविज्ञान के अंदर प्रमुख योगदान। तो दोस्तों प्रमुख योगदान क्या क्या है? प्रेरक मनोविज्ञान, मनोविज्ञान में प्रेरणा का महत्व के समर्थक कौन थे? वुडवर्थ थे। किसके? प्रेरक मनोविज्ञान के। मनोविज्ञान में प्रेरणा के महत्व के समर्थक थे। दोस्तों यहाँ पे बता दूं कि जो प्रेरणा होती है ये दो प्रकार की होती है। कौन कौन सी? एक होती है हमारी आंतरिक प्रेरणा और एक होती है वो होती है हमारी बाहरी प्रेरणा। कौन सी? बाहरी प्रेरणा और आंतरिक प्रेरणा। दोस्तों बाहरी प्रेरणा है कि आपको कोई बोले कि आपको इस रीट की भर्ती के अंदर सिलेक्शन चाहिए, आपको पढ़ाई करनी है तो आप आकर पढ़ाई करोगे। अगर आपको सीटेट, इस सीटेट में आपको पास होना है, कोई आपको बोले तो आप आकर पढ़ाई करोगे। ये होती है एक बाहरी प्रेरणा आपको मिली। अगर आपको आपका दोस्त रीट के अंदर या सेकंड ग्रेड के अंदर या डीएसएसबी के अंदर किसी के अंदर उसका सिलेक्शन हो जाता है, फिर उसको देखकर आप अगर यह सोचे कि इस बार मेरे को भी पढ़ना है और आप मन से, आपके आंतरिक भाव से पढ़ने लग जाए, तो ये क्या हो जाएगी आपकी आंतरिक प्रेरणा। तो प्रेरणा दो प्रकार की है, आंतरिक और बाह्य प्रेरणा। नेक्स्ट है, इनके मनोविज्ञान को गत्यात्मक मनोविज्ञान माना जाता है। और ये बात आपको नोट करनी है कि गत्यात्मक मनोविज्ञान किस किस व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक का है, तो वो है वुडवर्थ का। इस मनोविज्ञान का जन्म कोलंबिया विश्वविद्यालय में हुआ था। गत्यात्मक मनोविज्ञान है उसका जन्म कहाँ हुआ था, तो कोलंबिया विश्वविद्यालय के अंदर इसका जन्म हुआ था। इन्होंने अध्ययन का प्रारंभ उद्दीपक से न मानकर विभिन्न प्रकार की अनुक्रियाओं के आधार पर माना है। तो दोस्तों ये बात भी ध्यान रखनी है कि किस जो मनोवैज्ञानिक है उसने जो हमारा अध्ययन होता है उसका प्रारंभ उद्दीपक से न मानकर अनुक्रियाओं से, क्रिया क्रिया क्रिया, यानी अनुक्रिया मतलब अनेक बार क्रिया, अनुक्रिया के आधार पर माना तो वो है वुडवर्थ। उन्होंने माना कि उद्दीपक के अलावा एक प्राणी भी महत्वपूर्ण कार्य करता है। जो उद्दीपक होता है उसके अलावा कौन, एक प्राणी भी महत्वपूर्ण कार्य करता है। अपने जीवन में छह प्रमुख रचनाएं लिखी है। कितनी? छह प्रमुख रचनाएं वुडवर्थ ने लिखी है। तो दोस्तों यह हो गया हमारा वुडवर्थ। वुडवर्थ के अंदर आपको याद रखनी है प्रेरक मनोविज्ञान के समर्थक। इनके जो मनोविज्ञान है उसको क्या कहा जाता है? गत्यात्मक मनोविज्ञान। जो गत्यात्मक मनोविज्ञान है इसका जन्म कहाँ हुआ था? कोलंबिया विश्वविद्यालय के अंदर। वुडवर्थ ने माना कि जो अध्ययन प्रारंभ होता है वो उद्दीपक से न होकर अनुक्रिया के आधार पर, और उद्दीपक के अलावा एक प्राणी और कार्य कर और भी महत्वपूर्ण कार्य करता है। इनके जीवन में इन्होंने कितनी? छह प्रमुख रचनाएं लिखी थी। अब आगे हम देखेंगे जिन पियाजे के बारे में। तो दोस्तों जिन पियाजे, जिन पियाजे हैं वो क्या है? विकासात्मक मनोविज्ञान। तो दोस्तों यहाँ पे आ गया हमारे विकासात्मक। ये विकासात्मक क्या होता है? तो दोस्तों बालक का शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास ही विकासात्मक मनोविज्ञान है। नोट कर लो, विकासात्मक मनोविज्ञान क्या है? बालक का शारीरिक, मानसिक और सामाजिक विकास ही विकासात्मक मनोविज्ञान है। तो दोस्तों जिन पियाजे है इनका जन्म हुआ था 9 अगस्त अठारह सौ छियानवे में, मृत्यु हुई थी 16 सितंबर 1980 को। नागरिकता इनके पास है वो कहाँ की है? स्विट्जरलैंड की है। तो दोस्तों यहाँ पे याद रखनी है कि जिन पियाजे कहाँ के थे? स्विट्जरलैंड के थे, निवासी थे।
दोस्तों, इनके प्रमुख योगदान पढ़ने से पहले मैं आपसे जानना चाहता हूं कि अभी तक अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें, क्योंकि इस प्रकार से आपको कोई नहीं पढ़ा सकता जिस प्रकार से मैं पढ़ा रहा हूं। तो आप चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन दबाएं, जिससे आपको आने वाले हर न्यू वीडियो की जानकारी मिलती रहे। अब आगे हम देखते हैं जीन पियाजे के शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र में प्रमुख योगदान। आज तक ज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में जितने भी शोध हुए हैं उनमें सबसे अधिक वैज्ञानिक एवं व्यवस्थित सिद्धांत इनका ही माना जाता है, इसलिए इनको मनोविज्ञान की तीसरी शक्ति माना जाता है। पहली बात यहाँ पे नोट करनी है आपको कि तीसरी शक्ति किनको माना जाता है? जीन पियाजे को। किनको? जीन पियाजे को मनोविज्ञान के अंदर तीसरी शक्ति माना जाता है। दूसरी बात, ज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में जितने भी शोध हुए हैं, ज्ञानात्मक जो हमारा विकास है उसके क्षेत्र में जितने भी शोध हुए उनमें सबसे अधिक वैज्ञानिक और व्यवस्थित क्रम से जो सिद्धांत है वो किसका है? जीन पियाजे का ही माना जाता है। संज्ञानात्मक विकास एवं संरचनावाद का सिद्धांत, जो संज्ञानात्मक विकास और संरचनावाद का जो सिद्धांत है ये किसने दिया था? ये दिया था जीन पियाजे ने। आपको याद करना है, इस सिद्धांत के बारे में हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे। आत्म केंद्रिता व बौद्धिक विकास के स्कीमा का सिद्धांत, किसका? आत्म केंद्रिता, आत्म केंद्रिता व बौद्धिक विकास के स्कीमा का सिद्धांत। दोस्तों स्कीमा क्या होती है? स्कीमा एक जो हमारी बुद्धि होती है उसका भाग होता है। किसका? बुद्धि का है, ये एक स्कीमा भाग होता है। इन्होंने स्कीम एवं स्कीमा जैसी अवधारणाएं दी थी। तो दोस्तों स्कीम व स्कीमा जैसी अवधारणाएं किसने दी थी? तो वो दी थी जीन पियाजे ने। और आत्मकेंद्रिता व बौद्धिक विकास में स्कीमा का सिद्धांत किसने दिया था? तो दिया था जीन पियाजे ने। आगे हम देखते हैं जीन पियाजे के बारे में। तो दोस्तों आगे हैं कि ज्ञानात्मक विकास हेतु चार अवस्थाएं बताई। जीन पियाजे ने ज्ञानात्मक विकास हेतु कितनी अवस्थाएं बताई है? चार अवस्थाएं बताई है। कौन कौन सी है? पहली है संवेगात्मक काल जो जीरो से दो वर्ष का होता है। पूर्व संप्रत्यात्मक चिंतन काल जो होता है दो से सात वर्ष का। मूर्त संक्रिया काल सात से बारह वर्ष का। अमूर्त चिंतन काल बारह से उन्नीस वर्ष का। ज्ञानात्मक विकास की जो चारों अवस्थाएं बताई है वो है हमारी ये जीरो से उन्नीस वर्ष के मध्य संवेगात्मक काल, पूर्व संप्रत्यात्मक चिंतन काल, मूर्त संक्रिया काल, अमूर्त चिंतन काल। इनके बारे में हम हमारी जो क्लास रहेगी उसके बारे उसके अंदर विस्तार से पढ़ेंगे कि ये क्या-क्या होते हैं और इनमें क्या-क्या होता है।
यहाँ पे आपको ये चार अवस्थाएं हैं और इनकी जो उम्र है वो याद रखनी है। आगे हम देखते हैं जो हमारे जिन पियाजे हैं इनकी प्रमुख पुस्तकें कौन-कौन सी है, जो प्रमुख इनकी पुस्तकें हैं उनके बारे में यहाँ पे हम देखेंगे। तो दोस्तों पहली रचना है इनकी the child's conception of the world. पहली है the child's conception of the world, judgement and reasoning in the child, the language and reasoning in the child, the child's conception of the physical casualty, moral judgement of the child. ये पांच इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। पांचों के पांचों को आपको नाम याद होने चाहिए, इनके पांचों के नाम है आपको वो याद करना है। दूसरी बात दोस्तों, अगर ये हिंदी में नाम लिखे जाते तो आप कभी याद नहीं कर सकते। सबसे बड़ी बात आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि अगर रीजनिंग नाम मिले आपको कहीं पर भी, रीजनिंग नाम मिले या जजमेंट नाम मिले तो वो किसकी रहेगी? जिन पियाजे की पुस्तक रहेगी। और हिंदी के अंदर नाम होते हैं वो आपस में मिक्सिंग हो जाते हैं जिसे आप याद नहीं कर सकते हो, इसलिए यहाँ पे आपको इंग्लिश भाषा के अंदर प्रमुख रचनाओं के नाम दिए गए हैं। अब आगे हम देखते हैं जिन पियाजे की प्रमुख रचनाएं होगी तो आगे देखेंगे कोहलर के बारे में। तो दोस्तों कोहलर, कोहलर क्या है? गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक है। कैसा कोहलर है? वो गेस्टाल्टवादी मनोवैज्ञानिक है। इनका जन्म कब हुआ था? जन्म हुआ था 21 जनवरी अठारह सौ सत्तासी को। 21 जनवरी अठारह सौ सत्तासी को जन्म हुआ और मृत्यु हुई 11 जून उन्नीस सौ सड़सठ को। नागरिकता कहाँ की है इनके पास? जर्मनी की। कहाँ की है? जर्मनी की इसके पास नागरिकता है। अब देखते हैं शिक्षा मनोविज्ञान में कोहलर का प्रमुख योगदान। जर्मनी के मैक्स वर्दीमर, कोपका, कोहलर ने सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत या गेस्टाल्ट सिद्धांत का प्रतिपादन किया। किसने किया था? ये किया था हमारे जो जर्मनी के हैं मैक्स वर्दीमर, कोपका और कोहलर। कोहलर के बारे में पढ़ रहे हैं और मैक्स वर्दीमर और कोपका ये दोनों थे सहयोगी। इन तीनों ने मिलकर सूझ या अंतर्दृष्टि का जो सिद्धांत है या जिसको हम गेस्टाल्ट सिद्धांत के नाम से जानते हैं, इसका प्रतिपादन किया था। तो पहली बात, सूझ या अंतर्दृष्टि का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? कोहलर ने। नेक्स्ट है, गेस्टाल्ट शब्द जर्मन भाषा का शब्द है जिसका अर्थ होता है समग्र या पूर्णाकार। ये बात आपको नोट करके याद रखनी है क्योंकि बहुत बार पूछा भी गया और पूछा भी जा सकता है कि गेस्टाल्ट शब्द है वो जर्मन भाषा का है और उसका अर्थ क्या होता है? समग्र या पूर्णाकार। इस सिद्धांत के अंतर्गत सुल्तान नामक वन मानुष पर प्रयोग किए गए। किस पर? सुल्तान नामक वन मानुष पर प्रयोग किए गए थे। किसमें? सूझ या अंतर्दृष्टि के सिद्धांत में। आगे देखते हैं कोहलर की प्रमुख रचनाएं, प्रमुख किताबें। पहली है the mentality of S P E S.
The place of value in the world of facts, dynamics of psychology. ये तीन है जो कोहलर की प्रमुख रचनाएं हैं। इनके नाम आपको क्या करने हैं, याद करने हैं, चाहे रट लें, रट लो इन नामों को आप, क्योंकि इनसे संबंधित हर बार एग्जाम के अंदर आपको एक ना दो क्वेश्चन जरूर मिलेंगे। और जो रचनाएं होती है इनकी कोई ट्रिक भी नहीं है जिससे आप इनके नाम याद कर सकें, इनको आपको रटना ही होगा। तो दोस्तों ये हो गया हमारा कोहलर। कोहलर के बारे में हम देखेंगे स्किनर के बारे में। किसके बारे में? स्किनर के बारे में। तो दोस्तों स्किनर है, ये क्या थे? मौलिक व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक थे। क्या थे? मौलिक व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक थे स्किनर। स्किनर का जन्म हुआ था 20 मार्च 1904 को और मृत्यु हुई थी 18 अगस्त 1990 को। जन्म कब हुआ था? 20 मार्च 1904 को। मृत्यु कब हुई थी? 18 अगस्त 1990 को इनकी मृत्यु हुई थी। नागरिकता कहाँ की थी इनकी? संयुक्त राज्य अमेरिका की। कार्य क्षेत्र था मिनेसोटा विश्वविद्यालय, इंडियाना विश्वविद्यालय, हार्वर्ड विश्वविद्यालय के अंदर ये प्रोफेसर का कार्य करते थे। इन्होंने विभिन्न क्षेत्रों में चूहों पर प्रयोग किया था, इसलिए एक स्किनर बॉक्स का निर्माण करवाया था। हालांकि ये स्वयं स्किनर ने ही इस बॉक्स का नाम क्रिया प्रसूत नाम दिया था, क्रिया प्रसूत या आर एस नाम दिया था। ये क्या है कि विभिन्न क्षेत्रों में इन्होंने चूहों पर प्रयोग किया था और इसके लिए इन्होंने एक स्किनर बॉक्स बनाया था और उसका नाम क्या दिया था इन्होंने? आर एस या क्रिया प्रसूत उस इस बॉक्स का नाम दिया था। 1940 के दशक में अपना ध्यान चूह, सॉरी चूरू से यहाँ पे क्या हो जाएगा, चूहों, चूहों से हटाकर कबूतर की तरफ किया। सर्वप्रथम इन्होंने अधिगम के सिद्धांत में एक मापनी का प्रयोग किया था। क्या किया था? एक मापनी का प्रयोग किया था। तो दोस्तों 1913 से इन्होंने चूहों पर प्रयोग किया था। बहुत छोटी उम्र में ही उन्होंने चूहों के ऊपर प्रयोग किया था। 1940 से चूहों से ध्यान हटाकर इन्होंने कबूतरों पर प्रयोग किया और सर्वप्रथम इन्होंने अधिगम के सिद्धांत में एक मापने का प्रयोग किया था। उस मापने का नाम क्या रखा था? उसका नाम रखा था इन्होंने अनुदेशन। अनुदेशन किसका नाम रखा था? जिस मापने का इन्होंने प्रयोग किया था उसका नाम रखा था इन्होंने अनुदेशन। इसी अवधि में इन्होंने मानव शिशुओं पर प्रयोग करते हुए एक वातानुकूलित बॉक्स का निर्माण करवाया जिसे टेंडर नाम दिया गया। इसके इन्होंने स्वयं अपनी पुत्री पर प्रयोग किया था। तो दोस्तों जो इसी अवधि में इन्होंने मानव शिशुओं पर प्रयोग, पहले इन्होंने किन पर किया था? चूहों पर, फिर कबूतरों पर और फिर मानव शिशुओं पर इन्होंने प्रयोग करते हुए एक वातानुकूलित बॉक्स का निर्माण करवाया था जिसे टेंडर नाम दिया गया था और स्किनर ने स्वयं अपनी पुत्री पर प्रयोग किया था। तो दोस्तों ये वातानुकूलित जो बॉक्स बनाया था। इसके अंदर ठंडे का या गर्म का जो सिस्टम था वो सब कुछ था। इसके अंदर जो बच्चा होता है, जो मानव शिशु होता है, उसको जो वातावरण चाहिए वो वातावरण उस बॉक्स के अंदर सेट कर सकते थे। तो दोस्तों इसमें याद क्या रखनी है, पहली बात कि इन्होंने 1913 के अंदर चूहों पर प्रयोग किया था, उसके लिए स्किनर बॉक्स बनाया था और इस स्किनर बॉक्स का नाम दिया था आरएस या क्रिया प्रसूत। 1940 के बाद इन्होंने चूहों से ध्यान हटाकर कबूतरों पर प्रयोग किया और एक अधिगम के अंदर सिद्धांत में एक मापने का प्रयोग किया जिसे नाम क्या रखा, अनुदेशन। बाद में इन्होंने मानव शिशुओं पर प्रयोग किया और एक वातानुकूलित बॉक्स का निर्माण कराया जिसका नाम क्या रखा, टेंडर। और ये प्रयोग किस पर किया था, स्किनर ने स्वयं अपनी पुत्री पर इसका प्रयोग किया था। आगे हैं स्किनर के प्रमुख पुरस्कार की स्किनर को कौन कौन से प्रमुख पुरस्कार मिले, तो दोस्तों उनमें है नेशनल मेडल साइंस 1968 के अंदर, career award national institute of mental health 1974 में, डिस्टिंग्विश्ड साइंटिफिक कंट्रीब्यूशन अवार्ड उन्नीस सौ अट्ठावन के अंदर, थोरनडाइक अवार्ड उन्नीस सौ छियानवे के अंदर। तो ये जो चार अवार्ड मिले हैं स्किनर को, ये हैं चार अवार्ड। अब आगे देखते हैं कि स्किनर है, इनका हमारी शिक्षा मनोविज्ञान में प्रमुख योगदान क्या रहा। अधिगम में क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत देते हुए एसआर थ्योरी को बदल दिया। अधिगम में क्रिया प्रसूत अनुबंधन सिद्धांत दिया तो जो एसआर हमारी थ्योरी थी, एसआर थ्योरी, उसको क्या कर दिया, बदल दिया था। बीसवीं शताब्दी के सर्वाधिक प्रभावशाली मनोवैज्ञानिक, बीसवीं सदी के सबसे प्रभावशाली मनोवैज्ञानिक कौन है, स्किनर। मौलिक व्यवहार सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है, स्किनर। मौलिक व्यवहार सिद्धांत के प्रतिपादक। मानव व्यवहार पर प्रयोगात्मक विश्लेषण करने वाले प्रथम मनोवैज्ञानिक कौन है, स्किनर। तो दोस्तों ये चारों की चारों बातें हैं वो आपको याद रखनी है, इनको रटो या ट्रिक से याद करो, आपको करनी है, लेकिन ये चारों से हर बार क्वेश्चन पूछा ही जाएगा। आगे हैं प्रमुख रचनाएं, स्किनर की प्रमुख रचनाएं। The technology of teaching, beyond freedom and dignity, Walden two. यह है तीन प्रमुख रचनाएं हैं स्किनर की, the technology of teaching, beyond freedom and dignity, Walden two. तो दोस्तों इनका तीनों का नाम आपको क्या करना है, रटना है, चाहे कुछ भी हो जाए, जो किताबें हैं, जो रचनाएं हैं, इनके नाम आपको रटने ही है। तो ये हो गया हमारा स्किनर। स्किनर के बाद में हम देखेंगे आगे सिगमंड फ्रायड। तो दोस्तों सिगमंड फ्रायड क्या थे, व्यवहारवादी मनोवैज्ञानिक थे सिगमंड फ्रायड। जन्म कब हुआ था, 6 मई 1856 को। मृत्यु कब हुई थी, 23 अगस्त उन्नीस सौ उनचालीस को इनकी मृत्यु हुई थी। नागरिकता कहाँ की थी, ऑस्ट्रिया की। कार्य क्षेत्र था वियना विश्वविद्यालय। नागरिकता ऑस्ट्रिया क्या, ऑस्ट्रिया की और कार्य क्षेत्र वियना विश्वविद्यालय।
अब देखते हैं शिक्षा मनोविज्ञान में इनका प्रमुख योगदान। हिटलर ने फ्रायड की संपूर्ण पुस्तकों एवं हस्तलिपियों को जला दिया था। किसने? हिटलर ने फ्रायड की जो संपूर्ण पुस्तकें और हस्तलिपियां थी उनको जला दिया था एवं हिटलर इसका विरोधी था। क्या था? हिटलर इसका विरोधी था। जो सिगमंड फ्रायड की पुस्तकें थी, जो हस्तलिपियां थी, उनको हिटलर ने जला दिया था और हिटलर है वो सिगमंड फ्रायड के विरोधी थे। स्वप्न विश्लेषण एवं मन की विभिन्न अवस्थाओं का सिद्धांत के प्रतिपादक जो सिगमंड फ्रायड है, इन्होंने स्वप्न विश्लेषण किया एवं वन, मन की जो विभिन्न अवस्थाएं होती है हमारी, कि चेतन मन, अचेतन मन और अर्धचेतन मन, जो मन की अवस्थाएं होती है, इनका जो सिद्धांत है उसका प्रतिपादन किया था। किसने किया था? सिगमंड फ्रायड ने। तो दोस्तों मन की तीन अवस्थाएं होती है, कौन कौन सी? चेतन मन, अर्धचेतन मन और अचेतन मन। मन की संरचनाओं में से अचेतन मन पर अधिक कार्य किया। इसी के साथ इन्होंने मनुष्य की कामिकता पर गहन अध्ययन कार्य किया था। तो दोस्तों जो मन की मैंने तीन संरचनाएं आपको बताई है, तीन भाग मान लो ये बताए हैं, तीन जो विभिन्न अवस्थाएं हैं उनमें से चेतन, अचेतन, अर्धचेतन, उनमें से जो अचेतन मन है उस पर इन्होंने अधिक कार्य किया था। और मनुष्य की जो कामिकता है, जो आप समझ गए होंगे, उस पर भी इन्होंने गहन अध्ययन कार्य किया था। आगे है कि जो कामुकता है, लिबिडो, क्या बोलते हैं उसको? लिबिडो। दो भावनात्मक ग्रंथ हैं, इलेक्ट्रा कॉम्प्लेक्स और ओडिपस कॉम्प्लेक्स प्रभाव। इसके बारे में इन्होंने बहुत ही डीपली कार्य किया था। मुखीय अवस्था, गुदीय अवस्था, लिंगावस्था, सुप्तावस्था, जननांगीय अवस्था से परिचित कराया। किससे? कामुकता, मुखीय, गुदीय, लिंगा, सुप्ता और जननांगीय अवस्था से इन्होंने परिचित कराया था। मस्तिष्क की संरचना के अंतर्गत इदम, अहम, परमहम, इड, ईगो व सुपर ईगो का सिद्धांत दिया। किसका? मस्तिष्क की रचना के अंतर्गत इदम, अहम और परम अहम का सिद्धांत दिया था। साइकोपैथोलॉजी का प्रतिपादन तथा इन्होंने दो मूल प्रवृत्ति इरोस व इरोक्स का प्रतिपादन किया था, जिनके बारे में हम आगे विस्तार से पढ़ेंगे। बस आप यहाँ पे याद रखें कि साइकोपैथोलॉजी का प्रतिपादन किया और इन्होंने दो मूल प्रवृत्ति इरोस व इरोक्स का प्रतिपादन किया था। अब आगे देखते हैं हम सिगमंड फ्रायड की प्रमुख रचनाएं। पहली रचना है studies of hysteria, the psychopathology of everyday life, आगे सन दी गई है इनकी। Jokes and their relation to the unconscious, The ego and the id, theory of sexuality, the psychoanalysis, साथ में इनकी सन भी दी गई है। तो दोस्तों ये छह इनकी है प्रमुख रचनाएं हैं। इनका नाम आपको याद करना है, चाहे कैसे भी करो, चाहे रटो, कोई ट्रिक बनाओ, कैसे भी करो, आपको नाम जरूर याद करना है। और हर कोई सा भी मनोवैज्ञानिक, कोई सा भी दार्शनिक हो, उसकी जो भी रचनाएं हैं उनका नाम आपको जरूर याद रखना है। दोस्तों अभी तक अगर आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें, जिससे हमें भी आत्मबल मिलता रहे कि हमारा वीडियो आपको पसंद आ रहा है। अब आगे हम देखते हैं वाटसन के बारे में। तो दोस्तों वाटसन, वाटसन है, इनकी नागरिकता कहाँ की थी? वो थी अमेरिका की। जन्म कब हुआ था? 9 जनवरी अठारह सौ अठहत्तर ईस्वी को। मृत्यु हुई थी 25 सितंबर उन्नीस सौ अट्ठावन को। वाटसन को व्यवहारवाद का जनक कहा जाता है। तो दोस्तों ये पहला ही क्वेश्चन बन के आ रहा है, व्यवहारवाद का जनक किसको कहते हैं? व्यवहारवाद का जनक कहा जाता है वाटसन को। वाटसन का एक कथन है जो बहुत बार बहुत बार एग्जामों के अंदर पूछा गया है, तुम मुझे कोई भी बालक दो मैं उसे कुछ भी बना सकता हूँ। यानी तुम मुझे एक बालक दे दो, अगर आप बोलोगे तो चोर बना दूंगा, अगर आप बोलोगे तो अध्यापक बना दूंगा, अगर आप बोलोगे कुछ भी बोलोगे वो उसको मैं बना दूंगा। यह है वाटसन का कथन, बहुत ही फेमस कथन है ये। वाटसन प्रथम मनोवैज्ञानिक थे जिन्होंने सबसे कम, कम उम्र में पीएचडी कहाँ से प्राप्त की? शिकागो विश्वविद्यालय से प्राप्त की। शिकागो विश्वविद्यालय में चूहों के साथ भूल भुलैया पर प्रयोग किया। किस पर? जो वाटसन है इन्होंने सबसे कम उम्र में तो पीएचडी की डिग्री प्राप्त की थी और शिकागो विश्वविद्यालय में चूहों पर एक भूल भुलैया पर इसने इन्होंने प्रयोग किया था, जिसमें ऐसी होती है वो भूल भुलैया जिसमें आपको घूमते रहना, घूमते घूमते, और जहाँ से आप शुरू हुए हैं वहीं पे आप आकर वापस रुक जाते हैं, उस पर प्रयोग किया था। आपने एक शीर्षक psychology as the behaviours view it प्रकाशित किया, जिसे ही व्यवहारवाद का जन्म माना जाता है। वाटसन ने एक किताब लिखी होगी या एक नोट्स लिखा हो, एक नोट लिखा होगा, psychology as the behaviours view it, जो प्रकाशित किया था, जिसे ही व्यवहारवाद का क्या माना जाता है? जन्म माना जाता है, जिसे ही व्यवहारवाद का जन्म माना जाता है। तो दोस्तों व्यवहारवाद, वाटसन के बारे में व्यवहारवाद के जनक हैं। इनका जो प्रसिद्ध कथन है, तुम मुझे कोई भी बालक दो मैं उसे कुछ भी बना सकता हूँ। वाटसन ने सबसे कम उम्र में पीएचडी की डिग्री प्राप्त की। शिकागो विश्वविद्यालय में चूहों के साथ भूल भुलैया पर प्रयोग किया। Psychology as the behaviours view it एक शीर्षक प्रकाशित किया था, जिसे ही व्यवहारवाद का जन्म माना जाता है। अब आगे देखते हैं हम विलियम वुंट के बारे में। तो दोस्तों विलियम वुंट, ये एक जर्मनी के मनोवैज्ञानिक है विलियम वुंट। जर्मनी के मनोवैज्ञानिक विलियम वुंट ने लिपजिंग में अठारह में प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना की। शायद सबसे ज़्यादा मनोविज्ञान का पूछा गया क्वेश्चन यही है शिक्षा मनोविज्ञान का कि लिपजिंग शहर के अंदर प्रथम मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना किसने की? विलियम वुंट ने। इन्होंने विलियम जेम्स वाइब्स व जेम्स सल्ली के साथ मिलकर मनोविज्ञान को चेतना के विज्ञान के रूप में प्रकाशित किया। किसने? विलियम वुंट ने। किसके साथ मिलकर? विलियम जेम्स वाइब्स व जेम्स सल्ली के साथ मिलकर मनोविज्ञान को चेतना के विज्ञान के रूप में प्रकाशित किया था। इन्होंने प्रारंभिक समय में हेल्म होल्ज की प्रयोगशाला में सहायक के रूप में कार्य किया था, लेकिन वहां पर वेतन न मिलने के कारण इन्होंने कार्य वहां पर कार्य करना बंद कर दिया था। तो दोस्तों प्रारंभ में इन्होंने कहाँ पर कार्य किया था? हेल्म होल्ज की जो प्रयोगशाला थी वहाँ पर सहायक के रूप में कार्य किया था। वेतन न मिलने के कारण इन्होंने वहाँ पर कार्य करना बंद कर दिया। कुछ समय के लिए लिपजिंग विश्वविद्यालय में दर्शन शास्त्र के अध्यक्ष के पद पर भी चयन किए गए थे। कौन? William Wundt. ये क्वेश्चन भी याद रखना है, पूछा जा सकता है दर्शन शास्त्र के अध्यक्ष लिपजिंग विश्वविद्यालय में किसे बनाया गया था? तो विलियम वुंट को। विलियम वुंट की पुस्तक कौन सी है? तो दोस्तों विलियम वुंट की प्रसिद्ध पुस्तक है आउटलाइन ऑफ psychology, और याद रखनी है आउटलाइन ऑफ psychology किसकी पुस्तक है? विलियम वुंट की। अब आगे देखते हैं हम ब्रूनर के बारे में। तो दोस्तों ब्रूनर है विकासात्मक मनोवैज्ञानिक। कैसे हैं? विकासात्मक मनोवैज्ञानिक। जन्म कब हुआ था? एक अक्टूबर 1915 को। वर्तमान में इनकी आयु है निन्यानवे वर्ष। राष्ट्रीयता कहाँ की है या नागरिकता कहाँ की है? संयुक्त राज्य अमेरिका की। तो दोस्तों अभी तक ब्रूनर है वो क्या है? जीवित है, विकासात्मक मनोवैज्ञानिक है। ब्रूनर का हमारी जो शिक्षा मनोविज्ञान है उसमें क्या क्या योगदान है उनके? तो दोस्तों पहला है संज्ञानात्मक मनोविज्ञान का सिद्धांत, शिक्षा दर्शन, ज्ञानात्मक विकास के सक्रिय रूप, प्रतिमा रूप एवं प्रतीकात्मक रूप के प्रतिपादक, संज्ञानात्मक अधिगम का सिद्धांत, विकासात्मक मनोविज्ञान। तो ये है ब्रूनर के हमारे प्रमुख योगदान। आगे है ब्रूनर की प्रमुख रचनाएं, value and needs as organising factors in preparation उन्नीस सौ सैंतालीस के अंदर, the process of education a study of thinking towards a theory of instruction, the culture of education. ये पांच है प्रमुख रचनाएं जिनके नाम आपको याद रखना है। साथ में इनकी सन भी दी गई है जिस समय इनको प्रकाशित किया गया था। तो दोस्तों ये हो गया हमारा ब्रूनर। इसी के साथ दोस्तों हमने जो प्रमुख दर्शन शास्त्र और प्रमुख मनोवैज्ञानिक है जिनसे हर एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं उनके बारे में उनके बारे में, उनके जन्म में, उनकी आयु, उनकी मृत्यु, उनके योगदान, उनकी रचनाएं के बारे में विस्तार से पढ़ा। तो ये दोस्तों आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताएं और वीडियो को लाइक करें और अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर Subscribe करें और अधिक से अधिक अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। आप सभी को धन्यवाद।